नमस्कार में दिक्षा सिंग बोल्सकाई में आपका स्वागत है अंड़कोष पुर्शो की प्रजनिन प्रणाली का ये कंग है ये वीरे और टेस्टोस्टेरॉन पैदा करते हैं ये अंड़कोष इस्क्रोक्टम नाम की तवचा की धीली थैली के अंदर होते हैं जो लिंक के पीछे के हिस्से में लटकते रहते हैं अंड़कोष की गाठ और सुजन के कई अलग-अलग कारण हो सकते हैं फुछ दुरलब मामलों में ये अंड़कोष के कैंसर का संकेत भी हो सकते हैं बहराल ज्यादा तर गाठें सौम में रहती हैं अंड़कोष की गाठ और उनके सुजन के प्रकारों की बात करें तो अंड़कोष की नसो का सुजन अंड़कोष की थैली के अंदर बढ़ी हुई नसो द्वारा होने वाली सुजन अंड़कोष की सुजन अंड़कोष के आसपास तरल से होने वाली सुजन एपीडिव डाइमिस अंड कोश के पीछे एक कॉयल्ड ट्यूब में तरल के जमा होने से बनने वाली गाट अगर इन में वीरे होगा तो इसे अंड कोश की गाट कहा चाता है अंड कोशों की मरोड एक अचानक होने वाली दर्द भरी सूजन उस वक्त होती है जब अंड कोश मुड़ जाता है और अंड कोश तक रक्त किया पूरती बाधित हो जाती है या एक चिकित्सी आपात स्थती होती है आपके अंड कोश में कोई गाट सूजन या परिवर्तन दिखाई देता है तो अपने डॉक्टर से मिले क्योंकि इस तरह की समस्याओं की जाच किसी हेल्थ केर प्रोफेशनल द्वारा ही की जानी चाहिए